नमस्कार आप देख रहे हैं वीके न्यूस और मैं हूँ आपके साथ मयंक गॉड महराश्टर में बुल्डोजर चला है और यह बुल्डोजर उन पर चला है जिनने राम नाम से आपत्ते थी जिन्होंने राम भक्तों पर पत्तर चलाए थे उनका तरपंधियों के अवैद निर्मान पर बुल्डोजर चलाया गया है अयोध्या राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले मुंबई की मीरा रोड पर हिंसा हुई थी रविवार रात साड़े दस बजे के नया नगर से बाइक और अन्यगाडियों से राम नाम के नारे लगाते हुए लोग गुज़र रही थे इसी दौरान दूसरे समुदाए के कुछ लोगों ने उन्हें रोका और महा से जाने को कहा बाची तोड़ी देर में जड़प में तबदील हो गए इस दौरान पत्राओ की घटना भी सामने आई इसमें एक महिला के सर पर चोटें भी आई पुलिस ने इस घटना के बाद हत्या की कोशिश और हिंसा की धाराओं में केस दर्ज कर लिया था मीरा रोड हिंसा का विडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुआ था अब इस मामले में महाराश्ट की शिंदे सरकार ने बुल्ढोजर एक्षण लिया है मीरा रोड पर हुई हिंसा की मामले में आरुप्यों के किलाफ नया नगर में बुल्डोजर चलाया गया अयोध्या राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा से एक दिन पहले 21 जनवरी की रात श्री राम जंडे वाले वाहनों पर पत्राओं के बाद मारपीट की गई थी तब महराष्ट के उप मुख्यमंतरी देवेंदर फटनवीस ने इस मामले पर सीधे संग्यान लिया था और तब ही फटनवीस ने चेतावनी देडाली थी कि इलाके के अवैद निर्माड और अवैद कबजे पर करवाई होगी उन्होंने हिंसा होने पर पुलिस आयुक्त मदुकर पाइंडे को भी तलब किया था और उनके संग्यान के बाद पुलिस ने चार नाबालिकों सहीत कुल 17 आरोपियों को हिरासत में लिया राम नाम लेने पर जिन कटरपंतियों को एदराज था अब महराष्ट सरकार ने उनकी अकल ठिकाने लगा दी है महराष्ट सरकार के इस कड़े एक्शन पर आपकी क्याराय है हमें कमेंट बोक्स में जाकर जरूर बताएं